आप प्यारे बिद्यारतियों आज आप सभी लोगों के सामने हैं एक ऐसा टापिक आ रहा है ऐसे टापिक के बारे में आपको जानकारियां परदान की जाएंगी जिसको आप लोगों को इसके बारे में जानकारी अगर फ्राप होगी तो आप सभी बिद्यारतियों को बहुत अच्छा लगेगा कि हमको जो जानगारिया नहीं प्राप्त थी वो आज मुझे प्राप्त हुए हम आपके सामने किस चैप्टर की बात कर रहा हूं ज़रा देखने का प्रैस करेंगे मैं बोल रहा हूं डी ब्लाक डी ब्लाक इलेमन आपके सामने हैं डी ब्लाक के तक्तर चैप्टर की हमारे समस्त बिद्धर की इत बात वाकिफ है कि जो मंदलीव की आवर्स्टाइडी है इत मंदलीव की आवर्स्टाइडी को चार ब्लाकों में माटा गया है एक ब्लाक, पी ब्लाक, बी ब्लाक और सबसे नीचे हैं सबसे नीचे हैं आपके क्या है आपके ब्लाक मंदलीव की आवर्स्टाइडी को चार भागों में डिवाइड किया गया है ब्लाक के अधार पर वो चार ब्लाक है एस एस के बाद आपको बीज का जो पोर्षन होगा मंदलीव के आवर्स्टाइडी का जो पहला भी ब्लाक के फ़्लाक का नाम है एस ब्लाक तो एस ब्लाक में पाए जाने वाले आस ब्लाक के बाद बात आती है पी ब्लाक की फिर की तीछरे नम्बर तो आप लोग समझने का प्रयाश्ट करेंगे। जो पहला ब्लाख है वो ऐस्ट है, जिसके दूतरी तरफ आपका क्या भी है, दोनों के बीच में दी है, जैसे मैं आपके सामने इस तरह से खड़ा हूँ, देखने का प्रयाश्ट करें। आवर साड़ी में मैं इस समय खड़ा हूँ, तो जो दाहनी तरफ है, दाहनी तरफ आपका एस ब्लाख है, बाई तरफ आपका क्या भी ब्लाख है, बीच में यानि एस और पी ब्लाख के बीच में डी ब्लाख है। और सब चे नीचे दो सरडियां हैं जिनको लंधनाय सरडी और एक्टिनाय सरडी कहा जाता है वो भी कि ब्लाक के तक्तु है यठ ब्लाक के तक्तु हैं। तो चार ब्लाक आपके सामने, आईए, तो मैं आप सभी बिद्यारतों के सामने, डी ब्लाक के तत्तों की बात करता हूं, डी ब्लाक के तत्तों की बात करता हूं, यह आपको जानकारी लेना है, कि डी ब्लाक के तत्तों की बात करता हूं, धान देने जो योग बात है, उतको ब जो बहुत अच्छी तरीके से हमारे विद्धारती समझ जाएं तो बहुत अच्छा है वह क्या हूं डी ब्लागते हैं तो कि अगर हम बात करता हूं तो कुछ नार्मल कंडीशन आपको हम बता रहे हैं जरा इसको ध्याम धने का प्राइस करें को यह जो बर्तमान कि लोगों के कांचप्त को मिलागर के इसको बनाया जया है इसलिए इसको कहा जाता है बोरबरी हैं जो आधंता का जो रूप लिया है यह आवर्साड़ी उसको आपको जेखना बोर वरी वर्नर इन सबका में कांचप्ट है लेकिन कुल मिलाकर में कांचप्ट पर अगर हम आएंगे तो में कांचप्ट यह है कि यह अवर साली अलेक्ट्रानिक बिन्याज पर आधारित है इसमें पाए जाने वाले जो तक उनको चार भाव में क्या किया गया है डिवाइट किया गया है अग ब्लाग पी ब्लाग दी ब्लाग और अप देखियो डी ब्लाग की सब्सक्राइब अच्छी चीए कि आधा एलिमेंट कि आधा है कि आधा एलिमेंट और और आधा एलिमेंट और मेंटर कि बहुत बढ़िया पांट है डी ब्लाग में जो भी तक है आधा कि दी ब्लाग में जितने वित तक्त हैं और समस्च तक्तों धात है और मैंटल ज्रस है पुर हम दूतरी उन्हासि बात करता हूं आपके सांसे, दोत्रा काम सब d-block में पाये जाने वाला जो alignment है, उनकी physical state solid हो झीजढे तक जो होते है उनकी physical state किया होती solid, लेकिन लगा हूं लेकिन किस बात का विदाउट मर्करी लेकिन डी ब्लाप में मर्करी विधार था लेकिन मर्करी की फिजिकल एक्टेट क्या होती है कि लुकुड होती है तो मर्करी जो आपका है उस मर्करी की जो फिजिकल एक्टेट है वो क्या है लुकुड है दी ब्लाप में जो तत्तु पाया जाते हैं उन तत्तों की फिजिकल एक्टेट क्या है मैंने आपके सामने बता आप ठोस अवस्था में पाया जाते हैं लेकिन मर्करी ये कहता है तत्त क्या होती है द्रव दोती है कि डी ब्लाक के तर्टों कि रंगीन आयन बनाते हैं कि डी ब्लाक के तर्टों रंगीन आयन कलर्ड है किया और इन डी ब्लाक के जो आयनं होता है वो क्या होता है रंगीन होते है Dow Sounds वह अगर आपके साने अगर वह आमझे रूममें हैं तो उनके खना घ्लर होता है तो है मिभी तो कि सबसे बढ़िया चीज आपके सामने जो मैं बता रहा हूं को धान से समस्त्य चलेगे तो हमारे समस्त्य बज्जार्चियों को यह कांसेट कि लिए दोगा डी ब्लाक तक्तों का माइजनेटिक बिहाइवियर पारा माइजनेटिक होते हैं डी ब्लाक के तक्तों का मगें आपके सामने एक एक कोई कहा उसको बहुत अच्छी तरीके समझें दी ब्लाक के जो धातों के जो धातों हैं उनकी भावतिक अवस्था ठोस होती है लेकिन मर्गरी की भावतिक अवस्था द्रव होते हैं डी ब्लाक के जो तक्तों है उनके जो आयन है वो रंगीन आनि कलर आनि कलेड होते हैं दी ब्लाग को जो तर्त है उनका जो चुम्बक के प्रत बेहवार है बिहाइबियर टूवार्ड मागनेट आणु चुम्बक के प्रत कैसा बेहवार है वो कैसा है बारा मागनेटिक होता है आपको देखना है अब करते बट पॉंट जो आपके चांगे यह है यह भी आपको देखना है क्या देखना है डी बलाग की जो ठक्त होते है उनकी आश कрийकरन अवस्था परिवरतन चिगील होती है इसका मतलब हुआ कि आपको ऐसे कई डी बलाग के चांगो बिलेंगे जो कंपाउंड में डिफ्रन्ट टाइब की आकचीडेसन स्टेप सो करेंगे प्रविवर्थन लाची करणा अवस्था प्रदशित करते हैं अगला पहूंश किसी की तरह समानता रखते हुए परिवर्तन चील सायोजक्ता आपको मिलेगी आपको मिलेगी तो यानि परिवर्तन चील सायोजक्ता है आप्तिकर्ण अवस्था भी क्या है परिवर्तन चील सायोजक्ता आपके सामने इसके बताएं है डी ब्लाग के बताएं लेकिन डी ब्लाग अनि इस तक्तों को डी का नाम क्यों दिया प्रेस उट रहा है कि इस तक्तों को डी ब्लाग का तक्त क्यों कहा है यहां पर माने अभी पूरा कांचप नहीं दिया है इसमें कुछ चीजें अभी तमस्च्यात्मक हैं तो वो मैं आपके सामने बोल रहा हूं माने एबर कुना मैं बोल देता हूं यह जो आवर साड़ी है आदो ने कुछ को बोर वरी रांग और वर्नर न दिया है इन लोगों ने अलक्त्रानिक बिन्याज के अधार पर तत्तों को क्या किया क्रमबद किया है परमाण क्रमां के बढ़ते हुए क्रमबद बात उठ रही अगर आप समस्त्य है तो आपको अच्छा लगेगा कि हम क्यार कहना चाहते हैं हमने का इन तत्तों को डी ब्लाग का तत्त या डी ब्लाग के अलिमन क्यों कहा गया है अलता इसलिए कहा जाता है इन तत्तों को डी ब्लाग का तत्त इसलिए कहा जाता है क्योंकि जो अंतिव अलेक्ट्राण है लाज्ट अलेक्ट्राण अन मानिस वन दी सबसल में प्रवेश करता है अगर आयज़ा कोई तत्त जिसका हम अलेक्ट्रादिक समस्य करता है तो इसको क्या कहते हैं दी ब्लाग के तत्व कहते हैं लेकिन एक समस्य यहां पर थोड़ा सा है दी ब्लाग की जितनी प्रापर्टीज मैंने आपको बताया उन समस्य प्रापर्टीज से एक कोस्टन उभर करके सामने आ रहा है वो कोस्टन दबाएगा जम्मा इसको बतागा दी ब्लाग के तत्व वही होते हैं जिनका अन मानस वन डी अपूर होता है अपूर मनलब इनकंप्लीट अगर अन मानस वन डी सबचल में अधित्तम अलेक्टरानों की चंक्या दक हो जाएगी कि अगर दक हो गई तो एक अगर जो जाएगा अजब कंप्लीट हो जाएगा तो इसको स्टैंडर्ड डी ब्लाग के तक तक रूप में नहीं माना जाता है क्योंकि डी ब्लाग की अदिकान जो प्रापरिटीज है उनको वो यह प्रदर्तित नहीं का जाएचे अब यह वाली आपने जिनक काडमियं मर्करियं यह आवर साली में जब आप देखेंगे तो आवर साली में यह तक्त डी ब्लाक के तक के रूम में रखे गया है यह अनसे तक्तों को दी ब्लाक में रखा गया लेकिन दी ब्लाक को किसी भी प्रापरीटी को सुझ है करь जिनका आएट होगा वो क्या होता है प Taylor आप जिनकी जैसे जडन फ्लाटकू प्लाट टू जडन फ्लाटकू है तो यह रंग हिन होता है कलर देख आपको अभी बताया गया कि D-Vlog के जो तत्त हो उनके जो आयन होते हैं वो इस प्रापाइटीज उप्राइटीज को नई चो किया दूशरी प्रापाइटीज मने बताया था कि इनकी आक्षिकाड अवच्छा क्या होती है प्रदर्थिक परिवर्थसन चील होती है इनकी आटेशन अवठा बनलती रहती है कि इसमें फिस्ट आटेशन इक्रतेट होती है कि जिनकी आटेशन इनकी है प्रवर्तन सील नहीं चंप नहीं जाएंग जल्था क्या है परवरतन सील में सब्सक्राइब करेक्टर इन लोगों के द्वारा फालोग नहीं किया जाते हैं सबस्या है तो उस समस्या को दूर करने के लिए जो दुई ब्लाज के तत्त हों उनको चंकरमरा तत्त कहाँ जाता है चंकरमरा तत्त को कर comprend स स्का मतलब हुआ उगमिसम्र कहिए इंगलिसमें कहाँ प्रणसीशन ऐलिमन्ट कि इनकी जो डी ब्लाक की जो प्रापरटीज है जो माने आपको डी ब्लाक की समच गुड़ों के बारे में बताया वो नहीं मिल रहा है कुट इसेखर लेक्षण मैज करते हैं और ब्लांग वहल तो समस्य आई तो बाद्यानिक लोगों निया इसके ships देते हुआ इन दत्तों को जिद्ध जो आपके तामने हैं इन दत्तों को संक्रमर्ट तत्व ना कहते हैं सभी लोगों के साथ सभी वक्षां को बहुत दहनवार यह आपके सामने इतना अग्रेद के बारे में बताया चेज जो चीज़ंक आगे बताई जाएंगी आप लोगों को अगर मेरे वीडियो पसंद आते हैं तो आप सब्सक्राइब करें और लोगों को सिघर करें और लोगों से यह बताने का प्रयाज करें कि अधिकांत लोगों के पास यह मैटर समझाने का भी प्रयाज करें कि देखें और सब्सक्राइब करें वीडियो पूरा देखें अब पूरी तरीके से सब्सक्राइब करे मैं अपने चात्रों के लिए पूरी तरीके से समर्पित हूँ मैं चाहता हूँ कि हमारे समस्थ विद्यार्थेों के पास इसलिए समस्थ बिद्यार्थेों के बहुत-बहुत धन्दवार और सब्सक्राइब करना नहुए A lot of thanks